आज हम बात करेंगे महाराजा ट्रॉफी के चौदहवें मुकाबले की, जिसमें मैसूर वॉरियर्स का सामना हुबली टाइगर्स से होगा। ये रोमांचक मैच बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में खेला जाएगा। मैसूर ने अपने पिछले मैच में धमाकेदार जीत दर्ज की है और वो पॉइंट्स टेबल पर तीसरे स्थान पर हैं। लेकिन आज उनका सामना नाबाद हुबली से होगा, जिन्होंने लगातार चार मैच जीते हैं और वो टेबल टॉप पर हैं। इस वीडियो में power play score, toss winner, first innings का क्या स्कोर रहेगा, आज के मैच में कौन बाजी मारेगा, ये सारी जानकारी दी जा रही है। पिछले रिकॉर्ड्स देखें तो मैसूर का पलड़ा भारी रहा है। मैसूर ने पिछले पांच मुकाबलों में से तीन में हुबली को हराया है। मैसूर के कप्तान करुण नायर शानदार फॉर्म में हैं और हाल ही में उन्होंने शतक जड़ा है। एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में महाराजा टी ट्वेंटी ट्रॉफी में पीछा करने वाली टीम का पलड़ा भारी रहा है। अब हम भारत के number one cricket match tipper द्वारा बताए गए आज के मेगा जैकपॉट क्रिकेट मैच की भविष्यवाणी पर आते हैं कि aajka match kaun jitega। हुबली टाइगर्स ने लगातार चार जीत दर्ज की है। हाल ही में उन्होंने शिवमोग्गा लायंस के पांच ओवर में इक्यावन रनों के लक्ष्य को महज बीस गेंदों में चेज कर दिया। कृष्णन श्रीजित इस सीजन टीम के सबसे लगातार बल्लेबाज रहे हैं। उन्होंने चार मैचों में सौ रन बनाए हैं। थिप्पा रेड्डी और मोहम्मद ताहा उनके दूसरे शानदार बल्लेबाजी विकल्प हैं। एल आर कुमार इस सीजन टीम के प्रमुख गेंदबाज रहे हैं। उन्होंने चार मैचों में आठ विकेट लिए हैं। विद्वत कावेरप्पा ने छह विकेट लिए हैं। अगर टॉस की बात करें तो आज के मैच में सिक्का किसके पक्ष में गिरेगा? हमारी सौ प्रतिशत मैच भविष्यवाणी के अनुसार इस मैच में toss prediction, toss Mysore Warriors toss जीतेगी। टॉस की कोई रिपोर्ट या विश्लेषण नहीं होता है, बस एक अनुमान है। लाइक, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में आपकी विनिंग टीम बताएं। मैसूर वॉरियर्स ने हाल ही में मैंगलोर ड्रैगन्स को हराया है। कप्तान करुण नायर के नाबाद अड़तालीस गेंदों पर एक सौ चौबीस रनों की बदौलत उन्होंने दो सौ छब्बीस का विशाल स्कोर बनाया। बारिश के कारण मैच कम ओवरों का हुआ और मैसूर ने सत्ताईस रनों से जीत दर्ज की। नायर इस सीजन के सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज हैं। उन्होंने चार मैचों में दो सौ बाईस रन बनाए हैं। ऑलराउंडर मनोज भांडगे ने चार मैचों में एक सौ इक्कीस रन बनाए। विद्याधर पाटिल ने छह विकेट लिए हैं। कोडांडा अजित कार्तिक ने पांच विकेट लिए हैं। Match report is Hubli Tigers यह मैच जीतेगी। अगर मैसूर वॉरियर्स की टीम पहले बल्लेबाजी करती है पहली पारी में सिक्स ओवर के पावर प्ले में एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु मैदान की पिच और पूर्व के मैचों में खिलाड़ियों के प्रदर्शन के आधार पर बयालीस टू पचास के बीच स्कोर कर सकती है। दूसरी ओर बीस ओवर की पहली पारी में लंबी पारी में स्कोर एक सौ पैंतालीस टू एक सौ अड़सठ के बीच हो सकता है। लाइक, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में आपकी विनिंग टीम जरूर बताएं।
एम चिन्नास्वामी स्टेडियम पर घरेलू टी ट्वेंटी में पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम का औसत स्कोर लगभग 160 रन है। इस सीजन का सबसे बड़ा स्कोर मैसूर वॉरियर्स ने बनाया है, जब उन्होंने मैंगलोर ड्रैगन्स के खिलाफ 226 रन बनाए थे। ये एक और हाई स्कोरिंग मैच हो सकता है और पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम 180 रन के आसपास का स्कोर बनाने की कोशिश करेगी।
दोस्तों, हमारी लगातार toss prediction, मैच भविष्यवाणी, पावर प्ले स्कोर रन, पहली पारी में कितने रन बनेंगे, बैक टू बैक पास होती जा रही है। हमारी मैच भविष्यवाणी जानने के लिए हमारे Telegram लिंक से कनेक्ट होना है। वो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए Telegram लिंक पर क्लिक करके हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं।